अस्सलामुअलैकुम, पाकिस्तान जिंदाबाद। आप देख रहे हैं cricket club. आज की वीडियो का टॉपिक है the controversies against Babar. वैसे इन कंट्रोवर्सीज की शुरुआत जब ही हो गई थी जब रमीज राजा हटे और नजम सेठी आए। जब से ही बाबर के खिलाफ अलग अलग थोड़े थोड़े वक्त में कंट्रोवर्सीज आने लगी, लेकिन बाबर ने सबका जवाब अपने बल्ले के जरिए से दिया, बोले तो सेंचुरियों से। लेकिन बाबर के खिलाफ अचानक एक बड़ी कंट्रोवर्सी आई, जहां ईशा राजपूत नामी एक इंस्टाग्राम अकाउंट से बाबर की कुछ पर्सनल पिक्स अपलोड की गई। लेकिन बाबर के एक बहुत बड़े फैन बेस ने इन बातों को सच मानने से उतनी ही दूरी बनाई रखी जितनी हम अपने रिश्तेदारों से बना के रखना चाहते हैं। और देखते ही देखते we stand with Babar Twitter में पाकिस्तान का टॉप ट्रेंड बन गया। और जिस तरह मोहल्ले में कुछ भी उलट पुलट होते ही सीधा शक सबसे शरारती बच्चे पर जाता है, उसी वक्त आधे से ज्यादा पाकिस्तानियों ने सीधा शुएब जट की गुद्दी पकड़ ली। लेकिन शुएब जट ने क्लेरिफिकेशन देते हुए कहा कि बाबर की इन लीक्स में उनका कोई रोल नहीं है। बड़े बुजुर्गों ने सही कहा है कि घर का मसला घर में ही रहे तो अच्छा है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया वालों को टांग अड़ाए बगैर मजा ही कहाँ आता है। ये बात वायरल तब हो गई जब पीसीबी की मीडिया पार्टनर और पाकिस्तान में होने वाले इंटरनेशनल मैचेस और हत्ता के पीएसएल के मैचेस भी ऑस्ट्रेलिया में ब्रॉडकास्ट करने वाली फोक्स स्पोर्ट ने इस आग में घी डालने के लिए एक ट्वीट कर दिया। ट्वीट आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। उसके बाद पीसीबी के ऑफिशियल पेज ने फॉक्स क्रिकेट का ये ट्वीट डिलीट तो करा दिया, लेकिन जब तक ये न्यूज अखबारों के फ्रंट पेजेस पर छप चुकी थी। हालांकि बाबर आजम की तरफ से ऑफिशियली इस मामले पर अभी तक कोई जवाब नहीं आया। वैसे इस मामले पर पाकिस्तान के लोगों ने दो तरह की राय दी। क्या राय दी उस पर बात करते हैं। जो लोग बाबर पर भरे बैठे थे उन्होंने इस बातों को सच माना और कहा कि वाकई उन अपलोड की जाने वाली पिक्स और उनके साथ लिखी जाने वाली बातें बिल्कुल सच हैं। दूसरे लोगों की राय जरा समझदार वाली है क्योंकि मैं भी उनमें शामिल हूँ। देखो भाइयों, ऐसा क्रिकेट फैन हमारा ताल्लुक बाबर से सिर्फ ग्राउंड तक का है। जब वो स्कोर करता है तो हम खड़े होकर तालियां बजाते हैं और जब वो फ्लॉप होता है तो हम टीवी बंद करके बैठ जाते हैं। बाकी क्रिकेट ग्राउंड के बाहर बोले तो पर्सनल लाइफ में बाबर कुछ भी करे तो उससे हमें बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं लेने का। और वो पिक्स एडिटिंग है या रियल वो तो अभी तक पक्का है भी नहीं, और अगर सही हो भी तो भी हमें क्रिकेटर की पर्सनल लाइफ में इतना नहीं घुसना चाहिए। बाकी अगर आप भी अभी तक इस वीडियो में घुसे हुए हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाकी कल एक और बवाल वीडियो के साथ इसी चैनल पर मिलेंगे।